if m is prime and n is composite number and m plus n is equals to 240 and their lcm is 14199 find m and n ठीक है यहां से अगर पन देखें तो m क्या है अपने पस m क्यों इन्होंने बता रखा है prime ठीक है तो m के factors कौन कौन से होंगे m के factors होंगे 1 और m किसे भी prime factors होता है कोई प्रायम number उसके दो ही factor होते है एक तो उसका factor 1 होता और दूसरा 않아 अपने पास composite है ठीक है तो n के आपने पास and composite होगा n के जो factor होगा वह क्या होगा वह हो होगा वन ओगा ठीक है hcf जोगा इसका one होगा इसका common factor जोगा वो one होगा one के लागा कोई भी factor common नहीं होगा थे स्फ one हो गया और इसके लिए lcm क्या गिवन है lcm गिवन है four one nine nine अब अब अपन क्या जाते हैं क्विसी भी दो पोच्ट भी नंबर के लिए अपन लिखते हैं कि हसी एफ और नंबर एज कस्टू प्रोड़क्ट ओफ नंबर ठीक है एक नंबर एम और दूसरा एन यहां से बिसक्लिए अपने पास रिजल्ट क्या गया अपने पास रिजल्ट आ क्या गया कि नंबर का मल्टिप्लिकेशन एमन की जो वैल्यू है वो क्या है 4199 और इसका सम जो है एम प्लस एन का वैल्यू गिवन है 240 तो एम प्लस एन का वैल्यू है वो क्या गिवन है 240 अपने यहां पर ऑप्शन को चेक कर लिए कि सम एम प्लस एन की वैल्यू 240 होना 9 x 221 19 और 221 इन दोनों का सम अगर पान देखें तो सम क्या है यहां पेस का 240 प्रोड़क्ट क्या है 4199 बांकि सारे ओप्शन में सम तो हो रहा है 240 बट प्रोड़क्ट 4199 के एक्वल नहीं हो रहा है तो अपना ओप्शन कौन सा करक्रों चाहिए का ओप्शन सी इस दा राइट प्रोड़क्ट बांकिन्षए यहीं है 54 और atmosphere